हेलो दोस्तों, Intelecto डॉट इन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और लगातार अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो इस प्लेटफॉर्म पर जो आपके लिए UPPCS, RO/ARO और BEO के लिए जो जीएस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की सीरीज चल रही थी, उसके अंतर्गत आज आपकी चौथी क्लास है और इस क्लास में हम लोग विश्व के सभी ज्वालामुखी पर्वत के संदर्भ में चर्चा करने वाले हैं। और आपको एक चीज बता दूं कि ज्वालामुखी से जो संबंधित प्रश्न होते हैं वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपनी विभिन्न परीक्षाओं में लगातार पूछता है, तो आगामी इन परीक्षाओं में भी यहां से प्रश्न आने की पूरी संभावना है। और चैप्टर को डिस्कस करने से पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि आखिर यहां से कैसा प्रश्न बन सकता है, ठीक है, ताकि आपको इस बात की सहूलियत रहे कि आपको इस टॉपिक को कैसे तैयार करना है। तो देखो, यहाँ पर एक तो आपसे ज्वालामुखी की अवस्थिति पूछी जाएगी, ठीक है, अवस्थिति पूछी जाएगी। और क्या पूछा जा सकता है, कुछ ज्वालामुखी को संज्ञाएं दी गई हैं तो वो संज्ञा पूछी जा सकती है, जैसे कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं, हजार धुआरों की घाटी किसे कहते हैं, तो इस तरीके के क्वेश्चन भी बन सकते हैं, ठीक है। बाद बाकी जो ज्वालामुखी की प्रकृति होती है, यानी कि कुछ ज्वालामुखी के प्रकार होते हैं, जैसे कि सक्रिय, सुसुप्त या फिर शांत, तो ये पूछा जा सकता है कि कौन सा ज्वालामुखी इनमें से सक्रिय ज्वालामुखी है, या फिर कौन सा ज्वालामुखी इसमें से शांत ज्वालामुखी है, या फिर कौन सा ज्वालामुखी इनमें से सुसुप्त ज्वालामुखी है। तो इस तरीके का प्रश्न बन सकता है। बाद बाकी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यहाँ से थोड़ा सा स्टैंडर्ड क्वेश्चन बनाता है और वो बनाता है सुमेलन करने के लिए, ठीक है, सुमेलन करने के लिए बनाता है और एक तरफ ज्वालामुखी दे देता है, ठीक है, और दूसरी तरफ आपको दे देगा स्थान, और ऐसे ही चार ज्वालामुखी होंगे, चार स्थान होंगे और इसमें आपको सही सुमेलित करना होगा। तो इस तरीके के कुछ प्रश्न यहां से बनते हैं। एक तो अवस्थिति पूछी जा सकती है, फिर जो कुछ विशिष्ट ज्वालामुखी को संज्ञा दी गई है तो वो संज्ञा पूछी जा सकती है, और इस तरीके से सुमेलन करने वाला प्रश्न यहां से ज्यादा पूछा जाता है। अब मैंने आपको एक चीज बता दी कि ज्वालामुखी विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे कि सक्रिय, शांत या फिर सुसुप्त। ठीक है, तो बाद बाकी बात ये अवस्थिति और जो संज्ञा की रही वो तो अभी हम लोग देख लेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि सक्रिय या फिर शांत या फिर सुसुप्त ज्वालामुखी क्या होते हैं। देखो, अगर हम लोग सक्रिय ज्वालामुखी की बात करें तो जो ज्वालामुखी हाल ही में जिनमें विस्फोट हुआ है या फिर जिनमें लगातार एक अंतराल के बाद विस्फोट होता रहता है उसे हम लोग सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। ठीक है, दूसरा आपका हो गया शांत ज्वालामुखी। ठीक है, तो ये ऐसा ज्वालामुखी होता है जिसमें कि लंबे समय से विस्फोट नहीं हुआ है, लेकिन इसमें विस्फोट होने की आशंका है, इसीलिए इसको शांत ज्वालामुखी कहते हैं। और तीसरा आपका हो गया सुसुप्त ज्वालामुखी। तो सुसुप्त ज्वालामुखी वो है जिसमें कि लंबे समय से विस्फोट भी नहीं कभी हुआ है और ना ही आगे होने की आशंका है। तो ये हो गया सक्रिय, शांत और सुसुप्त ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी जिसमें कि विस्फोट होते रहते हैं और आगे भी विस्फोट होने की आशंका है। शांत ज्वालामुखी की अगर हम बात करें तो इसमें बहुत लंबे समय से विस्फोट नहीं हुआ है, लेकिन अभी भी इनकी सक्रियता बरकरार है और इसमें कभी भी विस्फोट हो सकता है। सुसुप्त ज्वालामुखी वो ज्वालामुखी है जिसमें कि ना तो पहले कभी विस्फोट हुआ है और ना ही कभी आगे इसमें विस्फोट होने की आशंका है। ठीक है, तो ये हो गए आपके सक्रिय, शांत और सुसुप्त ज्वालामुखी। अब हम लोग विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी के संदर्भ में बात कर लेते हैं और एक एक करके आप बहुत अच्छे से देखिए चीजों को ताकि बेहतर तरीके से आप चीजों को समझ पाएं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कोटोपैक्सी की। बहुत क्वेश्चन इसके संदर्भ में पूछे जाते हैं। तो कोटोपैक्सी जो है वो आपका इक्वाडोर में स्थित है। ठीक है, कहां पर? इक्वाडोर में स्थित है और ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है। बाद बाकी कोटोपैक्सी के संदर्भ में एक क्वेश्चन पूछा जाता है और वो ये है कि विश्व का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? तो ये कोटोपैक्सी है। तो विश्व का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी।
अगला देखिए माउंट चिम्बारोजे, ठीक है, तो माउंट चिम्बारेजो जो है वो इक्वाडोर में स्थित है और ये एक शांत ज्वालामुखी है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें माउंट एटना की, तो एटना कहाँ पर है? ये इटली के सिसिली द्वीप पर स्थित है। बहुत बार पूछा गया है। तो जो माउंट एटना है वो इटली के सिसिली द्वीप पर है और ये एक प्रकार का सक्रिय ज्वालामुखी है। उसके बाद माउंट विसुवियस की बात करें तो ये इटली की नेपल्स की खाड़ी में स्थित है। कहाँ पर? इटली की नेपल्स की खाड़ी में स्थित है। और माउंट विसुवियस जो है वो एक सुसुप्त ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद माउंट स्ट्राम्बोली की बात करें तो ये इटली के सिसिली के इटली के सिसिली द्वीप के उत्तर में एक लिपारी द्वीप है, वहां पर ये स्थित है, ठीक है। इसके बारे में इतनी डिटेल मैंने इसलिए दी क्योंकि सीधा सीधा आपसे इटली भी पूछा जा सकता है, लेकिन जो स्ट्राम्बोली की एग्जैक्ट लोकेशन है वो इटली के सिसिली द्वीप के उत्तर में जो लिपारी द्वीप है वहां पर है, ठीक है। तो आप लोग इतना याद रखना। बाद बाकी जो ये स्ट्राम्बोली है ये एक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कुछ ज्वालामुखी को विशिष्ट संज्ञा दी गई है, तो ये जो स्ट्राम्बोली है इसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं, तो ये कहते हैं स्ट्राम्बोली को, ठीक है। आगे देखिए माउंट एकांकागुआ बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन यहां से बने हैं। तो जो माउंट एकांकागुआ है ये चिली और अर्जेंटीना की सीमा पर स्थित है। बात बाकी माउंट एकांकागुआ एक शांत ज्वालामुखी पर्वत है। बात बाकी आपको एक फैक्ट यहां से और याद रखना है कि जो माउंट एकांकागुआ है वो एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी भी है, ठीक है। जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में आप देखेंगे पश्चिम में पूरी उत्तर से लेकर दक्षिण तक जो एंडीज पर्वत फैला हुआ है उसकी सबसे ऊंची चोटी है माउंट एकांकागुआ और ये एक ज्वालामुखी पर्वत है। बाद बाकी आपको ध्यान रखना है कि जो ये माउंट एकांकागुआ है ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का उच्चतम पर्वत शिखर भी है। तो क्वेश्चन अगर ये भी पूछ लिया जाए कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का उच्चतम पर्वत शिखर कौन सा है, तो माउंट एकांकागुआ। या फिर आपसे पूछ लिया जाए कि एंडीज पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एकांकागुआ, ठीक है।
उसके बाद ओजोस डेल सेलेडो, तो ओजोस डेल सेलेडो की बात करें, ये भी अर्जेंटीना और चिली की सीमा पर स्थित है और ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है। ठीक है, उसके बाद देखें हम लोग माउंट फ्यूजियामा, बहुत क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। तो माउंट फ्यूजियामा जापान में स्थित है और ये एक सुसुप्त ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद माउंट किलीमंजारो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कहाँ पर है? ये अफ्रीका के तंजानिया में है और माउंट किलीमंजारो एक शांत ज्वालामुखी पर्वत है। बाद बाकी आपको याद रखना है कि ये संपूर्ण अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत भी है। क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है, तो किलीमंजारो। बाद बाकी किलीमंजारो के संदर्भ में एक फैक्ट और याद रखना है आपको कि किलीमंजारो विश्व का सबसे ऊंचा स्वतंत्र खड़ा पर्वत भी है। ठीक है, तो विश्व का सबसे ऊंचा स्वतंत्र खड़ा पर्वत कौन सा है? किलीमंजारो। आगे बढ़िए, बात करते हैं, अगला है माउंट मोना लोआ। तो ये कहाँ पर है? ये यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के हवाई द्वीप पर स्थित है और जो माउंट मोना लोआ है ये एक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद देखो अगला है माउंट किलायू। तो ये कहाँ पर है? ये भी यूएसए के हवाई द्वीप पर है और ये भी एक सक्रिय ज्वालामुखी है। बाद बाकी आपको ध्यान रखना है कि माउंट किलायू दुनिया के सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वतों में से एक है। ठीक है, ये भी कभी-कभी फैक्ट बन जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी पर्वत सर्वाधिक सक्रिय है, तो ये है माउंट किलायू। उसके बाद यूएसए में दो और ज्वालामुखी पर्वत हैं जो कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, माउंट सेंट हेलेंस और माउंट रेनियर। ये भी कहाँ पर हैं? यूएसए में। ठीक है, उसके बाद अगला है माउंट मैकिनले जो कि यूएसए के अलास्का क्षेत्र में है। ठीक है, तो माउंट मैकिनले की जो अवस्थिति है वो कहाँ पर है? यूएसए के अलास्का क्षेत्र में। माउंट मैकिनले की बात करें तो यह एक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है और माउंट मैकिनले को हजार धुआरों की घाटी भी कहते हैं। तो ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि हजार धुआरों की घाटी किसे कहते हैं, तो ये कहते हैं माउंट मैकिनले को। ठीक है, उसके बाद माउंट एरिवस की हम लोग बात करें तो ये अंटार्कटिका के रॉस द्वीप पर स्थित है, ठीक है। तो माउंट एरिबस कहाँ पर स्थित है? अंटार्कटिका के रॉस द्वीप पर। उसके बाद दो ज्वालामुखी, एक चेरीकुटिन और कोलिमो, तो ये कहाँ पर पाए जाते हैं? ये भी मैक्सिको में पाए जाते हैं, ठीक है। कहाँ पर? मैक्सिको में। नाम याद करिए, चेरीकुटिन और कोलिमो। उसके बाद आगे देखिए तो आगे mount Taal, mount Mayon, mount Pinatubo और माउंट एपो, ये चारों ज्वालामुखी पर्वत कहाँ पर हैं? ये हैं फिलीपींस में, ठीक है। बाद बाकी जो माउंट एपो है उसका एक स्थानीय नाम भी है, तो इसे स्थानीय रूप से एपो सैंडवा कहा जाता है। माउंट एपो का स्थानीय नाम क्या है? एपो सैंडवा। बाद बाकी mount Taal, mount Mayon, mount Pinatubo और माउंट एपो, ये सभी कहाँ पर हैं? फिलीपींस में। अब देखो आप लोग सोच रहे होंगे कि इतने ज़्यादा ज्वालामुखी हो गए, हम लोग याद कैसे करेंगे? तो याद तो आपको करना पड़ेगा, और जब आप चीज़ों को लगातार रिवाइज करेंगे तो चीज़ें अपने आप दिमाग में कंठस्थ हो जाती हैं। तो सबसे मूल तरीका यही है कि आप चीज़ों को रिवाइज करें। मैं फिर कह रहा हूँ कि जो UPPCS हैं, BEO हैं, RO/ARO हैं, ये इस स्टैंडर्ड के एग्जाम नहीं है कि आप तोते की तरह वहाँ पर कोई ट्रिक को रटकर चले जाएं और क्वेश्चन आपका हो जाएगा। यकीन मानिए ये एक स्टैंडर्ड एग्जाम है और आपको यहाँ पर बहुत ही बेहतर तरीके से चीज़ों को अपने मन में कंठस्थ करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ट्रिकबाजी के चक्कर में बिल्कुल ना रहें, चीज़ों को मूल तरीके से याद करने की कोशिश करें, क्योंकि वहाँ पर क्वेश्चन जो मैंने बताया है उससे हटकर भी आ सकता है, तो आप हर परिस्थिति के लिए तैयार रहें। उसके बाद अगला देखो ज्वालामुखी यहाँ पर, वो है कोह सुल्तान। तो ये कहाँ पर है? ये ईरान की एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी पर स्थित है और ये एक शांत ज्वालामुखी है, ठीक है। उसके बाद अगला देखो है माउंट देवबंद, ये कहाँ पर है? ये भी ईरान की एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी पर है और ये भी एक शांत ज्वालामुखी है। बाद बाकी देवबंद के संदर्भ में एक फैक्ट याद रखना कि जो ईरान का माउंट एल्बुर्ज, एल्बुर्ज पर्वत है उसकी सबसे ऊंची चोटी देमबंद भी, देवबंद ही है, ठीक है। तो ये वाला फैक्ट याद रखना कि जो देवबंद ज्वालामुखी है ये माउंट एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। उसके, इसके बाद बात करें तो अल्बुर्ज है, ये कहाँ पर है? ये है ईरान में। उसके बाद माउंट हैकला और लाकी बहुत पूछे जाते हैं, ये कहाँ पर हैं? ये आइसलैंड में स्थित हैं। माउंट हैकला और लाकी कहाँ पर हैं? आइसलैंड में, ठीक है।
उसके बाद माउंट किनाबालू बहुत बार पूछा जा चुका है, तो माउंट किनाबालू कहाँ पर है? मलेशिया में। उसके बाद माउंट सबनकाया बहुत पूछा जाता है, तो माउंट सबनकाया है पेरू में। बाद बाकी यहाँ पर मैंने सक्रिय, शांत या फिर सुसुप्त नहीं लिखा है, क्योंकि इन ज्वालामुखी के संदर्भ में ये चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाएंगी। ठीक है, कुछ मेन ज्वालामुखी हैं उनके संदर्भ में इस तरीके के फैक्ट पूछे जा सकते हैं, वहीं पर मैंने इनको लिख दिया था। इसके बाद माउंट मेरापी, माउंट सिनाबंग और माउंट सेमेरू की बात करें तो ये भी कहाँ पर है? इंडोनेशिया में। ठीक है, तो किनाबालू, मेरापी, सिनावांग और सेमेरू ये सब कहाँ पर हो गए? सॉरी, किनाबालू तो आपका मलेशिया में है, हम लोग बात कर रहे थे इसकी मेरापी, सिनाबंग और सेमेरू कहाँ पर है? इंडोनेशिया में। बात बाकी शायद पिछला जो UPPCS हुआ था या फिर कोई उत्तर प्रदेश लोक सेवा का आयोग का एग्जाम था, उसमें एक फैक्ट पूछा गया था और फैक्ट में लिखा हुआ था, मतलब कथन के रूप में था कि इंडोनेशिया में 150 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत मौजूद हैं। तो वो कथन बिल्कुल सही था। तो आपको याद रखना है कि जो इंडोनेशिया है उसमें 150 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत मौजूद हैं। उसके बाद अगला है माउंट क्राकातोआ या फिर इसे कराकटोआ भी कहते हैं। कहाँ पर है ये? जावा तथा सुमात्रा द्वीप के मध्य में। ठीक है, जावा तथा सुमात्रा द्वीप के मध्य में, और ये है सुसुप्त ज्वालामुखी। ठीक है, तो जावा और सुमात्रा द्वीप इंडोनेशिया के ही द्वीप हैं, तो इन्हीं दोनों द्वीपों के मध्य में ये क्राकातोआ या फिर कराकटोआ जो ज्वालामुखी है वो पाया जाता है और ये एक शांत ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद माउंट पोपा खूब पूछा जाता है, ये कहाँ पर है? ये आपका है म्यांमार में और ये एक शांत ज्वालामुखी है। उसके बाद पिछली ही एग्जाम में पूछा गया था माउंट कटमई, तो माउंट कटमई कहाँ पर है? ये है अलास्का में। और माउंट टकाना, माउंट टकाना कहाँ पर है? ये है ग्वाटेमाला और मैक्सिको की सीमा पर। तो ये आपके हो गए विश्व के सभी प्रमुख ज्वालामुखी पर्वत। इस वीडियो को दो से तीन बार बहुत अच्छी तरीके से देख लीजिए और थोड़ा नाम से फैमिलियर होने की कोशिश कीजिए। मतलब तीन चार बार जब आप लगातार नाम को पढ़ेंगे, अभी तो ऐसा होगा कि आपको बहुत से नाम पढ़ने के बाद दो मिनट में आप भूल जाएंगे अगर आप पहली बार देख रहे होंगे, क्योंकि अजीब से नाम है क्राकातोआ, सनाबंग, कटमई, टकाना, ठीक है। लेकिन जब आप लगातार चीज़ों को बार बार पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें बड़ी ही आप अच्छी तरीके से अपने मन में कंठस्थ कर पाएंगे और आपको धीरे धीरे करके इनकी अवस्थिति बहुत अच्छी तरीके से याद हो जाएगी।
तो ये हो गई आज की क्लास समाप्त। और आपको ध्यान रखना है कि दो सब्जेक्ट यहाँ पर हम लेके चलेंगे एक साथ और अल्टरनेट डेज पर। जैसे कि अभी हम लोग पर्यावरण और विश्व भूगोल को लेकर चल रहे हैं, जब ये दोनों खत्म हो जाएंगे तब हम आगे दो सब्जेक्ट फिर उठा लेंगे और उनको अल्टरनेट डेज पर चलाएंगे। तो लगातार आप लोग वीडियोस देखते रहिए और इन वीडियोस को शेयर भी करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बात बाकी अगर आपको पीडीएफ की डिमांड है तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा टेलीग्राम का, वहां पर पहुंचिए तो पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद।